कृपया वीडियो को पूरा देखिएगा, अधूरे ज्ञान से कोई लाभ प्राप्त नहीं होगा। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे चैनल Astro Sach पर। शनिवार की रात चुपचाप फेंक देना, यहाँ पर पांच काली मिर्च जीवन के हर कष्ट से मिल जाएगी आपको मुक्ति। शनिदेव जी की कृपा से आपके जीवन में होगी धन की वर्षा। अगर आप अपने जीवन में चल रही हर प्रकार की समस्या, परेशानी, दुख से मुक्ति पाना चाहते हैं हैं और अगर आप चाहते हैं कि आपकी किस्मत और भाग्य बदल जाएं, आपका साथ दे, तो शनिवार के दिन सिर्फ काली मिर्च का वह उपाय कर लीजिए जिसके बारे में हमारे धर्म शास्त्रों में वर्णन है। ज्योतिष शास्त्र में कहा गया है, काली मिर्च शनि ग्रह का कारक वस्तु होती है। अगर आपके जीवन में आप शनि दोष से परेशान हैं, आपका घर का वास्तु दोष ठीक नहीं है, किसी बीमारी ने आपको जकड़ लिया है, आपके जीवन में धन टिक नहीं रहा है, आपको लगातार धन की हानि हो रही है, आप अपने जीवन में देख रहे हैं कि आपका व्यापार चौपट हो गया है, तो दोस्तों मान के चलिए आपके जीवन में शनि ग्रह अच्छा नहीं चल रहा है। काली मिर्ची शनि ग्रह से जुड़ी हुई होती है और अगर आपने काली मिर्च का उपाय शनिवार के दिन किया तो यकीन मानिए इसका आपको पलटकर के करोड़ों गुना लाभ मिलेगा। यह सत्य है, बिना मेहनत किए धन कमाने की बात सोचना व्यर्थ है, मगर कभी कभार चमत्कार होते हैं, अचानक ही धन की प्राप्ति भी होती है। फिर चाहे अचानक बहुत अच्छी नौकरी मिल जाए या आपकी सैलरी बढ़ जाए या फिर व्यापार में अचानक तेजी आ जाए और बेशुमार आपको धन की प्राप्ति हो जाए। अगर आप भी चाहते हैं कि आपके जीवन में ऐसा चमत्कार हो तो आज इस वीडियो में बताए हुए उन उपायों को कर लीजिए जो आपको काली मिर्च के द्वारा शनिवार के दिन करना है और आप अपने जीवन में देखेंगे कि आपको एक सकारात्मक और चमत्कारी बदलाव देखने को मिलेगा। न केवल आपको काली मिर्च के उपाय करके अपने जीवन में हर प्रकार की परेशानी समस्याओं से मुक्ति मिल जाएगी, बल्कि शनि देव जी की कृपा से आप अपने जीवन में देखेंगे कैसे आपको सुख समृद्धि, धन दौलत, ऐश्वर्य की प्राप्ति होगी। दोस्तों ध्यान रखिएगा, काली मिर्च का उपाय शनिवार के दिन किया जाता है तो यह कभी भी खाली नहीं जाता है, बल्कि काली मिर्च का उपाय करके आप अपने जीवन में अपने भाग्य और किस्मत का साथ पा सकते हैं। देखिए दोस्तों, आप जीवन की कैसी भी मनोकामना हो, आपके जीवन की कैसी भी परेशानी हो, हर चीज का निवारण आपको शनि देव जी के पास ही मिलेगा, क्योंकि शनि देव जी के हाथों में आपके शनि ग्रह का नियंत्रण होता है। शनि ग्रह एक उग्र ग्रह माना जाता है। जिस व्यक्ति का शनि ग्रह अच्छा नहीं होता है, वह व्यक्ति अपने जीवन में चाहे जितनी भी मेहनत कर ले, कितना भी परिश्रम कर ली, कभी भी उसका कुछ भी नहीं हो सकता है।
वह कभी भी आगे नहीं बढ़ सकता है। लेकिन अगर किसी व्यक्ति का शनि ग्रह मजबूत है और वह व्यक्ति गलत निर्णय भी लेगा, उस निर्णय से भी उसको फायदा पहुंचता है। इसीलिए हमारे धर्मशास्त्र में कहा गया है कि शनि महाराज जी की कृपा जिस व्यक्ति को भी मिल जाती है, उस व्यक्ति को करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक पाता है। लेकिन अगर शनि महाराज की गलत दृष्टि किसी व्यक्ति पर पड़ जाती है तो वह करोड़पति व्यक्ति तुरंत ही भिखारी बन जाता। इसलिए दोस्तों, बहुत से लोग जो होते हैं वह साढ़े साती और ढैया से डरते हैं। यह वह दोष है जो शनि महाराज जी की गलत दृष्टि की वजह से किसी भी व्यक्ति के जीवन में आ जाते हैं। और अगर आपके जीवन में मान लीजिए आपने ऐसी कोई गलती कर दी थी जिसकी वजह से शनिदेव आपसे रुष्ट हो गए और आपके साढ़े साती चल रही है, ढैया चल रही है, या आपके ऊपर कोई भी ऐसा शनि दोष है, तो दोस्तों आज हमारे वीडियो में बताए हुए आप लोग काली मिर्च के वह उपाय कर लीजिए जिसके बारे में हमारे धर्म शास्त्रों में वर्णन है। इन उपायों को करने के बाद में आप अपने जीवन में खुद देखेंगे कि कैसे चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव आएगा। इसलिए दोस्तों, इस वीडियो को न केवल अपने लिए, अपने परिवार के भले के लिए लास्ट तक, अंत तक देखिएगा, क्योंकि यह जो उपाय हम आपको काली मिर्च के बताने जा रहे हैं ये इतने ताकतवर उपाय हैं कि यह तुरंत ही आपको लाभ देंगे और आपके जीवन में हर प्रकार की परेशानियों से आपको मुक्ति मिल जाएगी। इसीलिए अगर आप भी चाहते हैं कि शनिदेव जी की कृपा आप पर और आपके परिवार पर सदैव बनी रहे, शनिदेव जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में धन की वर्षा हो, आप जिस कार्य को भी शुरू करें उस कार्य में आपको उल्टा प्राप्त हो, शनि देव जी के वरदान से आप अपने जीवन में हर प्रकार की सफलता को प्राप्त करें, तो पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ पहले तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में तुरंत लिख दीजिए जय शनिदेव महाराज जी की। और एक काम कीजिए, कमेंट बॉक्स में अपनी राशि डाल दीजिएगा कि राशि के अनुसार ऐसा कोई उपाय होगा जिसको करके आपको कोई लाभ पहुंच सकता है, तो वह हम आपके कमेंट का रिप्लाई में बता देंगे। इसलिए दोस्तों, सबसे पहले तो आप वीडियो लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में अपनी राशि डालना मत भूलिएगा। देखिए दोस्तों, अब आपको हम काली मिर्च के उन उपायों के बारे में बताने जा रहे हैं जिन उपायों को करके आपके जीवन में आपको सकारात्मक बदलाव देखने को मिलेगा। लेकिन एक बात का ध्यान रखिएगा, काली मिर्च का उपाय तभी लाभ देता है जब इसको आप लोग नियम पूर्वक करते हैं। नियम के बिना आप इन उपायों को करेंगे आपको कोई भी लाभ नहीं मिलेगा।
इसलिए बहुत ध्यान से सुनिएगा आपको कौन कौन सा हम आपको उपाय बता रहे हैं, शनिवार के किस मुहूर्त पर आपको यह उपाय करना है। इसलिए दोस्तों आपसे निवेदन है कि अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दें। पहला उपाय है आर्थिक कष्टों से मुक्ति पाने का महान उपाय। दोस्तों मान लीजिए आपने कोई कर्ज लिया था तो यह बात आपको भी पता होगा, कर्ज के चलते आप लोग न खाना ठीक से खा पा रहे होंगे, ना आपको नींद आती होगी। दूसरी तरफ अगर आपके जीवन में अगर पैसा नहीं आ रहा है, पैसा टिक नहीं रहा है, तो भी आप बहुत परेशान होंगे। तो अगर आप आर्थिक कष्टों से परेशान हैं और आप चाहते हैं कि आपको आर्थिक कष्ट से मुक्ति मिल जाए तो यह उपाय कीजिए जो आपको हम बता रहे हैं। देखिए, एक व्यक्ति के जीवन में आर्थिक कष्ट आते ही क्यों है? क्योंकि उस व्यक्ति का शनि ग्रह बहुत ही कमजोर हो जाता है। और अगर आप चाहते हैं कि शनि देव जी की कृपा से आपके आर्थिक कष्ट हमेशा के लिए खत्म हो जाए तो तीन शनिवार वह उपाय कर ली जो हम आपको बता रहे हैं। सिर्फ तीन शनिवार आपको यह उपाय करना है और तीन शनिवार के बाद आपको शनि महाराज जी की कृपा ऐसे मिलेगी कि आपके आर्थिक कष्ट खत्म हो जाएंगे। आपने जो कर्जा लिया हुआ था, जिस कर्ज के बोझ में आप लोग दबे हुए चले जा रहे थे, वह कर्ज भी खत्म हो जाएगा। देखिए आप को क्या करना है, पहले शनिवार से आपको किसी भी शनि मंदिर जाना है और यह सूर्यास्त के बाद आपको सारे उपाय करने हैं। सूर्यास्त के बाद किसी भी शनि मंदिर जाइए। शनि मंदिर जाने के बाद सबसे पहले आपको वहां पर एक मिट्टी के दीपक में या पीतल के दीपक में सरसों का तेल लेकर के जाना है और वहां पर जलाना है। पूर्व दिशा में, पूर्व दिशा में जलाइए। शनि महाराज जी के सामने आपको नतमस्तक होकर के खड़ा होना है। वहां पर 11 बार शनि चालीसा का पाठ कर लीजिए। 11 बार शनि चालीसा का पाठ करने के बाद आपको उसी जलते हुए दीपक में तीन काली मिर्च डाल देनी है। यह उपाय आप लोग तीन शनिवार लगातार कर लीजिए। तीन शनिवार के बाद आपको शनि महाराज जी की कृपा मिलेगी कि आपके ऊपर कोई ऐसा दोष रखा हुआ था जिसके साथ आर्थिक कष्टों से परेशान थे, वह आर्थिक कष्टों से आपको और सबको मुक्ति मिल जाएगी। यह एक महान उपाय है दोस्तों जो प्राचीन काल के समय तक चला हुआ आ रहा है। आप भी करके देखिए और यकीन मानिए इस उपाय से आपको बहुत ही ज्यादा लाभ मिलेगा। दूसरा उपाय हम आपको बताने जा रहे दोस्तों वह है घर की बरकत का महा उपाय। यह एक ऐसा उपाय है जिसको आप करेंगे तो आपके घर की बरकत भी होगी, उन्नति भी होगी। आपके घर में मान लीजिए ऐसा कोई दोष है, नकारात्मक शक्ति है जिसकी वजह से आपके घर का माहौल अच्छा नहीं है, तो वह नकारात्मक शक्ति हमेशा के लिए चली जाएगी। देखिए दोस्तों, पूरे सप्ताह क्या होता है कि आप बाहर जाते हैं, आपके घर के मेंबर बाहर जाते हैं और जब वह आते हैं तो अपने साथ कुछ नकारात्मक शक्ति को ले आते हैं, जिसकी वजह से आपके घर में माहौल बिगड़ जाता है। अगर आप चाहते हैं कि यह नकारात्मक शक्तियां आपके घर से हमेशा के लिए चली जाएं तो प्रत्येक श्रेणी वार को सूर्यास्त के बाद घर के मुख्य द्वार के बाहर एक सरसों के तेल का दीपक जलाए। एक सरसों का तेल का दीपक जलाने के बाद आपको उसमें एक काली मिर्च बस डालनी है। काली मिर्च डालने से पहले आपको सिर्फ इतना बोलना है, जय शनिदेव जी की, इतना आपको बस बोलना है और मान के चलिए पूरे सप्ताह शनिदेव जी की कृपा आपके घर पर बनी रहेगी। प्रत्येक शनिवार को अगर यह उपाय करते हैं तो दोस्तों यकीन मानिए आपका घर शनिदेव जी की कृपा में बना रहेगा। तीसरा उपाय है शनि दोष से मुक्ति पाने का महान उपाय। दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि शनि दोष से आपको मुक्ति मिल जाए, जब जैसे मान लीजिए आपके साढ़े साती चल रही है या चल रही तो आपको क्या करना है। देखिए दोस्तों, शनि दोष से वैसे मुक्ति नहीं मिल पाती। एक बात को समझ लीजिए, शनि दोष के प्रकोप को कम किया जा सकता है, यह बात ध्यान रखिएगा। हमारे धर्मशास्त्र में साफ साफ कहा गया है कि शनि दोष से कोई भी मुक्ति नहीं पा सकता है। अगर किसी व्यक्ति की साढ़े साती चल रही है, किसी व्यक्ति की ढैया चल रही है तो उसको उसको झेलना ही पड़ेगा, लेकिन आप चाहे तो उसके प्रकोप को खत्म कर सकता। अब आप खत्म करना चाहते तो आपको क्या करना है, जब तक आपकी साढ़े साती चल रही है, जब तक आपकी ढैया चल रही है, एक काला कपड़ा लीजिए। काले कपड़े में आप लोग इक्यावन काली मिर्च डालिए। इक्यावन काली मिर्च पर ग्यारह रुपए डालिए। ग्यारह रुपए में में दस रुपए का नोट होना चाहिए, एक रुपए का सिक्का होना चाहिए। इसको काले धागे से बांध करके पोटली बना लीजिए। शनि मंदिर प्रत्येक शनिवार को जाइए और इसी पोटली को किसी भी गरीब व्यक्ति को दे दीजिए। अगर आप प्रत्येक शनिवार को यही करना शुरू कर देंगे तो आपके जीवन में जो दोष है उसका प्रकोप लगभग लगभग न के बराबर हो जाएगा। अगर कोई व्यक्ति आपसे यह कहता है कि शनि दोष खत्म किया जाता है तो वह झूठ बोल रहा है। दोस्तों, हमारे धर्मशास्त्र में ऐसा कोई उपाय ही नहीं है कि शनि दोष को खत्म किया जा सके। हमारा चैनल आपको वही जानकारी देता है दोस्तों जो एकदम सटीक जानकारी होता है। हम आपको कभी भी बहकाते नहीं हैं। हम कोशिश यही करते हैं कि आपका भला हो सके, लेकिन आपसे निवेदन है वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। चौथा उपाय है व्यापार को चलाने का माह उपाय। अगर आपका व्यापार ठप पड़ा हुआ है, आपका व्यापार नहीं चल रहा है, तो दोस्तों इसकी कई बार हो सकता है हो सकता है कि आपके व्यापार में किसी ने नजर लगा दी है।
हो सकता है कि आपके व्यापार पर ऐसा कोई दोष लग गया है जिसकी वजह से व्यापार ठप पड़ गया है और आप चाहते हैं कि आपका व्यापार चल पड़े तो आपको क्या करना होगा। बहुत ही अच्छा सा उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं, बहुत ध्यान से सुनिएगा दोस्तों। देखिए, आपको बस यही करना है, शनि मंदिर जाना है। शनि मंदिर जाइए। सबसे पहले शनि मंदिर में जाने के बाद एक सरसों के तेल का दीपक जला, यह एक सरसों का तेल का दीपक जलाएंगे, ध्यान रखिएगा उसने काली मिर्च डाल दीजिएगा। यह शनि महाराज जी के सामने करना है आपको। अब थोड़ा वहां से दूर हट जाइए। शनि महाराज जी की दृष्टि के सामने आपको एक काला कपड़ा लेना है। काले कपड़े पर आपको एक मुट्ठी काली मिर्च डालनी है, उसमें एक रुपए का ऐसा सिक्का डालना है जो करता पिता ना हो, एकदम चिकना सिक्का हो। एक रुपए के सिक्कों को डालिए और ग्यारह लौंग डालिए। अब इस काले कपड़े की आप लोग बना लीजिए पोटली। इस पोटली को आपने जो बनाया है इसको आपको शनिवार की रात को आपको यह उपाय करना है और इसी पोटली को तुरंत ही ले जाके अपने व्यापार मतलब अपनी दुकान में जहां से आप पैसे का लेन देन करते हैं वहां पर ले जाकर के रख दीजिए। सिर्फ इतना उपाय आपको करना है। इतना उपाय अगर आपने कर लिया तो आपका बंद पड़ा व्यापार शनि महाराज जी की कृपा से चल पड़ेगा। यह आजकल ही प्राचीन काल के समय का वह माह उपाय है दोस्तों जो आपके जीवन में बरकत आ सकता है और आपके व्यापार को वापस से चला सकता है। तो तुरंत कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए जय शनि महाराज जी की। अब जो उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं वो है रोग मुक्ति का महान उपाय। अगर आपके घर पर कोई भी व्यक्ति बहुत बीमार है, वह इलाज करा करके थक गया है और वह चाहता है कि वह ठीक हो जाएं, तो एक माह उपाय आप हमारे कहने से करवा लीजिए उस व्यक्ति से और वह व्यक्ति बिल्कुल ठीक हो जाएगा। यह उपाय लगातार पांच शनिवार करना है। पांच शनिवार के बाद वह रोगी व्यक्ति शनि महाराज जी की कृपा से ठीक हो जाएगा। अब करना कैसे है इस उपाय को, इस बात को सुन लीजिएगा। देखिए, ये दिन के समय में भी किया जा सकता है, रात के समय में भी किया जा सकता है। तो यह उपाय करने के लिए आपको चाहिए ग्यारह काली मिर्च। जो भी व्यक्ति आपके घर में रोगी है उसके दाएं हाथ में ग्यारह काली मिर्च दे दीजिए, उसके बाएं हाथ में दे दीजिए सात रोटी। अब उस व्यक्ति से कहिए कि उस ग्यारह काली मिर्च को अपने सर के ऊपर से बाएं ओर से दाएं ओर लेफ्ट टू राइट सात बार इस काली मिर्च को घुमाएं। सात बार काली मिर्च को घुमाने के बाद इस काली मिर्च को अपने घर के मुख्य द्वार के दूसरी तरफ कहीं भी फेंक दें और इस सात रोटी को किसी भी काले कुत्ते को खिला दें। यह उपाय पांच शनिवार कर ले, वह रोगी व्यक्ति बहुत जल्द ठीक हो जाएगा।